Friends, welcome to Ranjan institute. आज के इस lecture में हम लोग फ्रेंड्स GATE 2000 chemical reaction engineering के सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन हम ले लेते हैं, experimentally determined overall order of reaction A plus B give C plus D is two, then. अब ये फोर ऑप्शंस में हमें करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। तो पहला है reaction is elementary with a molecularity of two, ठीक है। तो अगर आप रेट एक्सप्रेशन लिखेंगे friends minus R A is equal to K C A C B, तो ओवरऑल ऑर्डर आपका कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। और ऐसे केस में मॉलिक्यूलरिटी आपका देखिए टू रिएक्टेंट्स हैं तो मॉलिक्यूलरिटी टू हो जाएगा और रिएक्शन भी हमारा एलिमेंट्री हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि ये रिएक्शन एलिमेंट्री हो विद मॉलिक्यूलरिटी टू, ठीक है। तो option A and option C को ध्यान से आप देखिए। ऑप्शन ए में दिया है reaction is elementary with a molecularity of two और सेकंड में दिया है रिएक्शन, सी में दिया है reaction may be elementary with molecularity two, ठीक है। अब मान लीजिए कि जो रेट एक्सप्रेशन एक्सपेरिमेंटली हमने फाइंड आउट किया वो आया के सी ए के पावर 1.5 और सी बी के पावर 1, ठीक है। तो अब ओवर नहीं, सी बी के पावर 0.5। तो अब देखिए ओवरऑल ऑर्डर जरा बताइए, इस एक्सप्रेशन से आप ओवरऑल ऑर्डर कितना हो जाएगा, 1.5 प्लस 0.5, ठीक है, 1.5 प्लस 0.5। ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर 1.5 है और बी के रिस्पेक्ट में ऑर्डर पॉइंट ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर 1.5 है और बी के रिस्पेक्ट में ऑर्डर 0.5 है, तो ओवरऑल ऑर्डर आपका आ जाएगा 2, ठीक है, है ना। तो अगर ये वाला केस होगा फ्रेंड्स तो ये एलिमेंट्री रिएक्शन तो होगा नहीं ना, क्योंकि एलिमेंट्री जो रिएक्शन होता है फ्रेंड्स वो डायरेक्टली क्या है, उसमें स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट ही रेट एक्सप्रेशन बनता है। मतलब एक अगर ये रिएक्शन एलिमेंट्री है तो ए का भी ऑर्डर होगा, बी का भी ऑर्डर, दोनों का 1 होगा, ठीक है ना। जबकि अगर हमारा इस टाइप का रेट एक्सप्रेशन आया है तो ये बात सही नहीं फिट हो रही है। इसका मतलब सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा कि रिएक्शन में भी एलिमेंट्री विद मॉलिक्यूलरिटी 2, क्योंकि ये केस भी हो सकता है और जब ये केस होगा तो आपका ए ऑप्शन तो करेक्ट नहीं होगा, क्योंकि इस केस में ये एलिमेंट्री रिएक्शन नहीं होगा। उसके अलावा बी ऑप्शन पढ़ते हैं, molecularity of reaction is 2 but reaction may not be elementary. तो ये सेंटेंस तो अपने आप में ही रॉन्ग है, क्योंकि मॉलिक्यूलरिटी एलिमेंट्री रिएक्शन के लिए ही डिफाइंड ही होती है ओनली, ठीक है, तो ये अपने आप में ही रॉन्ग है। Reaction is elementary but molecularity is not 2, ठीक है, ऐसा तो कभी नहीं होगा, क्योंकि अगर एलिमेंट्री रिएक्शन है तो molecularity simply number of reactants होते हैं जो कि वो हमेशा 2 होगा। तो ये डी ऑप्शन भी हमारा इनकरेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स। तो आपको वाइजली चूज करना था इसमें ए और सी में कि कौन सा करेक्ट होगा, ठीक है ना। तो ये दोनों कंडीशन इसी के लिए मैंने लिख दिया है। The reaction A to B is converted into isothermal batch reactor, ठीक है। If conversion of A increases linearly with holding time then the order of reaction is, ठीक है। तो फ्रेंड्स कन्वर्जन लीनियरली इंक्रीज करता है सिर्फ और सिर्फ जीरो ऑर्डर रिएक्शन में, ये आपको याद भी होना चाहिए क्योंकि कई सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। चलिए इसको हम चेक भी कर लेते हैं। रेट एक्सप्रेशन लिखते हैं minus R A is equal to minus D C A by D T is equal to K C A के पावर जीरो, जहाँ पे कि ये सी ए के पावर जीरो वन हो जाएगा, तो सिंपली यहाँ पे के हो जाएगा जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए। अब हम कन्वर्जन के फॉर्म में लिखेंगे तो सी ये डी सी ए कितना हो जाएगा, C A naught D X A by D T is equal to K T. अब आप डी सी ए को डी एक्स ए को इंटीग्रेट करेंगे जीरो टू एक्स और टी जीरो टू टी से टी तक, तो ये आ जाएगा X is equal to K by C A naught और इंटू टी। तो देखिए ये लीनियरली इंक्रीज करेगा ना कन्वर्जन विथ टाइम, कन्वर्जन का टाइम के साथ प्लॉट करेंगे तो लीनियरली ये इंक्रीज करेगा फ्रेंड्स। थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग फ्रेंड्स। इसमें एक पैरेलल रिएक्शन दिया गया है, ठीक है, और एक्टिवेशन एनर्जी दोनों पैरेलल रिएक्शन के लिए हमें गिवन है, यहाँ पे 80 यहाँ पे 120, ठीक है। और फर्स्ट रिएक्शन सेकेंड ऑर्डर है और सेकेंड रिएक्शन हमारा फर्स्ट ऑर्डर है, ठीक है। और आर हमारा डिजायर्ड प्रोडक्ट है, फर्स्ट जो रिएक्शन हो रही है वो डिजायर्ड रिएक्शन है फ्रेंड्स, ठीक है। तो for high selectivity of R कौन सा कॉम्बिनेशन इसमें करेक्ट होगा? तो सबसे पहली बात तो ये है कि देखिए यहाँ पे एक्टिवेशन एनर्जी 80 है, यहाँ पे 120। अगर डिजायर्ड है फ्रेंड्स तो हमें क्या करना पड़ेगा, टेम्परेचर को लो करना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम हाई टेम्परेचर करेंगे तो हाई एक्टिवेशन एनर्जी वाली रिएक्शन प्रोसीड हो जाती है, ठीक है। या हाई एक्टिवेशन एनर्जी वाली रिएक्शन हाई टेम्परेचर पे ज़्यादा फास्टली होगी compare to slow reaction, compare to less activation energy, ठीक है। तो डिजायर्ड रिएक्शन का एक्टिवेशन एनर्जी कम है तो हम कम टेम्परेचर रखेंगे तो हमारा ये सेकेंड वाला रिएक्शन बिल्कुल प्रोसीड नहीं करेगा और फर्स्ट वाला रिएक्शन हमारा प्रोसीड करेगा। तो यहाँ पे लो टेम्परेचर हो गया फर्स्ट चीज। उसके बाद अब हमें देखना है कि सी एस टी आर रखना है कि पी एफ आर रखना है। उसके लिए हम क्या करेंगे friends, rate of formation of R और rate of formation of S का हम रेशियो निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ये आ गया K one by K two C A, क्योंकि देखिए ये स्क्वायर का टर्म यहाँ से कट, कट जाएगा ना, सी ए और इसके स्क्वायर को कैंसिल आउट कर देगा, तो K one by K two C A. अब देखिए कंसंट्रेशन अगर सी ए का हाई होगा, ए का कंसंट्रेशन हाई होगा अगर, तो सेलेक्टिविटी भी हाई होगी, आर भी ज़्यादा मोल फ्रैक्शन में फॉर्म होगा एट आउटलेट, ठीक है। तो जब कंसंट्रेशन हाई रखना है तो हमें क्या पी एफ आर यूज करना पड़ेगा ना, सिंपल है, ये हमारा पी एफ आर है, ठीक है। इसमें कंसंट्रेशन प्रोफाइल मान लीजिए टू से वन ड्रॉप हो रहा है, तो कंसंट्रेशन प्रोफाइल किस तरीके से बनता है, इस टाइप से बनता है ना कि इन इनलेट पे कंसंट्रेशन टू है और आउटलेट पे कंसंट्रेशन हमारा वन है, तो हमारा ये कंसंट्रेशन टू से वन ड्रॉप होगा। और मिक्स्ड फ्लो रिएक्टर के लिए अगर हम कंसंट्रेशन प्रोफाइल देखते हैं तो अगर टू मोल पर मीटर क्यूब से इनलेट कंसंट्रेशन है तो आउटलेट पे कंसंट्रेशन हमारा वन मोल पर मीटर क्यूब होगा और पूरे रिएक्शन मिक्सचर का हमारा concentration one mole per metre cube ही होगा। तो अगर कंपेयर करेंगे तो देखिए प्लग फ्लो में आउटर पे वन मोल पर मीटर क्यूब है क्या आपका कंसंट्रेशन, और जैसे जैसे रिएक्टर में इस डायरेक्शन में मूव करेंगे हम, कंसंट्रेशन हमारा इंक्रीजिंग ट्रेंड है। तो एवरेज कंसंट्रेशन पीएफआर में हमेशा ज़्यादा होगा ना कंपेयर टू सीएसटीआर, क्योंकि इसमें हर जगह कंसंट्रेशन फाइनल कंसंट्रेशन ही होता है। तो इसलिए हम कंसंट्रेशन ऑफ ए को हमें हाई रखना है तो हम पीएफआर यूज कर लेंगे इस केस में, ठीक है। तो हमारा सेलेक्टिविटी ऑफ आर ज़्यादा मिलेगा। फोर्थ है हमारा फ्रेंड्स कि पोर डिफ्यूजन का क्वेश्चन है और हमें बताना है कि ओवरऑल रिएक्शन को अगर डिफ्यूजनल इफेक्ट ज़्यादा है, मतलब डिफ्यूजन कंट्रोल कर रहा है ओवरऑल रेट को, तो कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। इसका करेक्ट ऑप्शन ए है फ्रेंड्स। चलिए एक्सप्लेन करता हूं मैं अभी।
ठीक है। तो डिफ्यूजनल इफेक्ट अगर ओवरऑल रेट को करेगा फ्रेंड्स, तो उसके लिए कंडीशन क्या होती है थिले मॉडुलस की, कि Thiele modulus should be, M L should be greater than 4 friends, ठीक है। मतलब अगर थिले मॉडुलस की वैल्यू काफ़ी हाई हो, ठीक है, थिले मॉडुलस की वैल्यू काफ़ी हाई हो, तब आपका स्ट्रॉन्ग पोर डिफ्यूजन कंट्रोलिंग होगा, ठीक है ना। तो थिले मॉडुलस की वैल्यू कितनी है, root K by D E into L, ठीक है। तो अगर थिले मॉडुलस की वैल्यू को हाई रखना है फ्रेंड्स, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस के की वैल्यू को काफ़ी हाई रखना पड़ेगा, है ना, के की वैल्यू को काफ़ी हाई रखना पड़ेगा। हम्म, के क्या है, intrinsic reaction rate based on rate constant based on volume, ठीक है। तो अगर के हाई रहेगा तो इसका मतलब फास्ट रिएक्शन होगी। अब हमें चेक करना है कि स्मॉल पोर डायमीटर होना चाहिए कि लार्ज पोर डायमीटर होना चाहिए, ठीक है। तो कई लोग क्या करेंगे फ्रेंड्स मिस्टेक, उसमें ये एल से कंपेयर करेंगे। तो एल से कंपेयर ना कर देना कि, अ, अ, थिले मॉडुलस की वैल्यू हाई रखनी है तो एल को भी हाई रखना है, एल हाई रखना है तो मतलब डायमीटर हाई रखना है। तो हमारा बी ऑप्शन कई लोग इस पर क्लिक कर देंगे कि fast reaction in catalyst and large pore diameter, जो कि इनकरेक्ट है फ्रेंड्स। एल क्या है, लेंथ ऑफ जो है पोर है, लेंथ ऑफ पोर है, और आपका डायमीटर क्या है, पोर का जो डायमीटर है ना फ्रेंड्स, ये है पोर का डायमीटर जिसमें कि ये रिएक्टेंट एंटर करेगा, है ना। तो इससे कंफ्यूज नहीं होना। तो थिले मॉडुलस में तो कहीं भी पोर के डायमीटर का टर्म आ ही नहीं रहा जा, आ ही नहीं रहा, तो हम कैसे कंपेयर करेंगे। ये जो डी है ये इफेक्टिव डिफ्यूजिविटी है फ्रेंड्स, तो इसमें तो कहीं भी थिले मॉडुलस में हमें लग रहा है कि डायमीटर या रेडियस ऑफ पोर कहीं पे टर्म आ ही नहीं रहा, तो हम कंपेयर कैसे करें। तो फ्रेंड्स एक्चुअली इसमें डायमीटर या फिर रेडियस का टर्म ऑलरेडी रहता है थिले मॉडुलस में, बस वो हिडन रहता है, उसको हमें फाइंड करना पड़ेगा। अगर आपने अच्छे से डेरिवेशन किया है फ्रेंड्स पोर डिफ्यूजन वाले सेक्शन में, तो आप इस क्वेश्चन को हिट कर देंगे, अदरवाइज आप नहीं कर पाएंगे। तो ये पेज नंबर 383 में गिवन है ये पूरा डेरिवेशन, आप जाके देखिए, ठीक है, कि कैसे इसमें पोर का डायमीटर भी इन्वॉल्व है, ठीक है।
तो चलिए सबसे पहले फ्रेंड्स हम लिखते हैं, एक्चुअली जो ये के है फ्रेंड्स ना, ये, अ, बेस्ड ऑन वॉल्यूम है, rate constant based on volume है, जबकि अगर हम इसको rate constant based on surface में कन्वर्ट करें तो हमारे यहाँ पे रेडियस का टर्म आ जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है, या डायमीटर का टर्म आ जाएगा। चलिए rate of reaction into surface area, ठीक है, और ये इंट्रिंसिक रेट है बेस्ड ऑन सरफेस एरिया, ठीक है, ठीक है ना। जैसे कि लिखता हूं मैं, इसको समझाना पड़ेगा, ये हो जाएगा mole per second per metre square, ठीक है, ये आर ए, और ये बेस्ड ऑन वॉल्यूम क्या होता है, mole per second per unit volume, ठीक है। तो अगर हम वॉल्यूम बेस्ड वाले इंट्रिंसिक रेट में टोटल वॉल्यूम का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये मोल पर सेकेंड हो जाएगा। ऐसे ही सरफेस एरिया वाले बेस्ड में जो रिएक्शन की इंट्रिंसिक रेट है उसमें हम अगर ए का मल्टीप्लाई कर दें, एरिया का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये भी मोल पर सेकेंड में हो जाएगा फ्रेंड्स ना, तो इसलिए ये कंडीशन होल्ड करती है। अब क्या है कि आर ए ये बेस्ड ऑन सरफेस एरिया है, तो हमने रेट कांस्टेंट इसमें लिखा K double dash into C A first order reaction के लिए, और अज्यूम किया हमने कि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, या आप एन भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन में कहीं ऐसा दिया नहीं है कि फर्स्ट ऑर्डर है, तो हम जनरल केस रख, रखेंगे एन, ठीक है। सिमिलरली इस केस में देखिए यहाँ पे हम वॉल्यूम इंटू आर वी रख रहे हैं, तो आर वी क्या है, के सी ए के पावर एन, जहाँ पे कि ये क्या है, वॉल्यूम बेस्ड रेट कांस्टेंट है और ये surface area based rate constant है, और वॉल्यूम का मल्टीप्लाई किया तो इस पोर का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, pi R square into L, और पोर का इनर सरफेस कितना हो जाएगा, two pi R, two pi R into L, ठीक है। तो यहाँ से हमने देखा कि जो ये रेट कांस्टेंट है K is equal to K double dash divided by R, है ना। तो अगर अब हम थीले मॉडुलस एम टी लिखें तो ये हो जाएगा root K double dash two by R D E into L, ठीक है। अब यहाँ से आप देख लीजिए कि एम टी की वैल्यू को हाई रखना है तो आपको इस आर की वैल्यू को लो रखना पड़ेगा ना, और अगर आर की वैल्यू रेडियस लो रखना पड़ेगा तो डायमीटर भी लो रखना पड़ेगा, तो इसलिए हमारा ऑप्शन ए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। इस क्वेश्चन में कई लोग कंफ्यूज हुए होंगे तो जाके प्लीज़ यहाँ पे पेज नंबर 383 पे जाके इसको चेक करें, ठीक है, क्योंकि थिले मॉडुलस में कहीं पे भी पोर के रेडियस या पोर के डायमीटर का कोई टर्म गिवन ही नहीं रहता है, तो कई लोग सीधा-सीधा कंपेयर करते हैं इस एल को डायमीटर से, जो कि इनकरेक्ट है फ्रेंड्स। हमेशा <coughs> आपको डायमीटर सो कंपैरिजन करने के लिए इस के को सरफेस वाले रेट कांस्टेंट में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तब हमारा ये यहाँ पे डायमीटर या रेडियस का टर्म आता है फ्रेंड्स। फिफ्थ क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एक सी एस टी आर है जिसमें एक simple reaction A to B carried out होती है और ये reaction first order liquid phase reaction है। फिर क्या करते हैं फ्रेंड्स, इसी सी एस टी आर में सेम वॉल्यूम का, दूसरे केस में सेम वॉल्यूम का एक सी एस टी आर और सीरीज में ऐड कर देते हैं। तो हमें फाइंड आउट करना है overall conversion at the outlet of second reactor. तो चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, आसान सा क्वेश्चन है। हम लिखेंगे क्या, मिक्स्ड फ्लो रिएक्टर का परफॉर्मेंस इक्वेशन, वो कितना है, C A naught minus C A, और फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है तो माइनस आर ए कितना हो जाएगा, के सी ए। अब यहाँ पे देखिए inlet concentration C A naught put करेंगे और final concentration C A naught by two put करेंगे, क्योंकि यहाँ पे फिफ्टी परसेंट कन्वर्जन दिया है। हमने यहाँ पे पुट किया सी ए नॉट हर जगह है तो कैंसिल आउट हो जाएगा, ये टर्म हो जाएगा वन बाई के। तो यहाँ से हमें आ गया K tau is equal to one simply. अब देखिए सेकेंड वाले केस में हमारा क्या है कि एक मिक्स्ड फ्लो रिएक्टर को हमने और सीरीज में ऐड कर दिया। तो हमने जब इसके लिए परफॉर्मेंस इक्वेशन लिखा फ्रेंड्स, तो इसका, इस रिएक्टर का इनलेट कंसंट्रेशन जो सी ए नॉट जहां हमें पुट करना है उसकी जगह पे हमें C A naught by two put करना पड़ेगा, ठीक है ना। ये इनलेट कंसंट्रेशन है। आउटलेट कंसंट्रेशन यहाँ पे minus C A upon K C A first order reaction के लिए, ठीक है। तो यहाँ से C A is equal to one plus K tau is equal to C A naught by two, ठीक है। अब के टाउ की वैल्यू हमें पता है वन, तो हम यहाँ से वन पुट करके फाइनल कंसंट्रेशन हम फाइंड करेंगे तो हमारा आ गया C A naught by four. तो यहाँ से कन्वर्जन आपका कितना आ जाएगा, सेवेंटी फाइव परसेंट फ्रेंड्स, ठीक है ना। सिक्स्थ क्वेश्चन फ्रेंड्स, एक इरिवर्सिबल लिक्विड फेज रिएक्शन है जो कि ए कन्वर्ट हो रहा है प्रोडक्ट में, ठीक है। तो हमें ओवरऑल ऑर्डर फाइंड आउट करना है इस रिएक्शन के लिए। हमें डेटा गिवन है इनिशियल कंसंट्रेशन और हाफ लाइफ टाइम का। इनिशियल कंसंट्रेशन हमने वेरी किया और डिफरेंट डिफरेंट एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया और हम हाफ लाइफ को मेजर करके टेबल बना लिए। अब हमें फाइंड आउट करना है ओवरऑल ऑर्डर। तो चलिए हम क्या करेंगे, जनरल रेट एक्सप्रेशन लिखेंगे। तो जनरल रेट एक्सप्रेशन क्या है, minus R is equal to minus D C A by D T is equal to K C A के पावर एन। अब कंसंट्रेशन वाले टर्म को इधर लाएंगे, हम इंटीग्रेट करेंगे इसको। T is equal to zero पे concentration C A naught and general time T पे कंसंट्रेशन सी ए रहेगा।
हमने जब इंटीग्रेट किया तो हमारा एक्सप्रेशन आया ये, ठीक है, कंसंट्रेशन विद टाइम हमारा ये एक्सप्रेशन आ गया। अब हमें कंसंट्रेशन को हाफ कर देना है, कब, टी हाफ पे, तो हम यहाँ पे टी हाफ पुट करेंगे टी की जगह पे, तो यहाँ पे सी ए की जगह पे C A naught by two put करेंगे, ठीक है, तो हमारा ये एक्सप्रेशन बन गया है ना। तो यहाँ से देखिए ये सब तो कांस्टेंट है, टू के power n minus one minus one और n minus one into K, ये सारे तो कांस्टेंट क्वांटिटी हैं। तो यहाँ से जो टी हाफ प्रोपोर्शनल हो जाएगा सिंपली सी ए नॉट के पावर एन माइनस वन के प्रोपोर्शनल हो जाएगा, ठीक है। अब रेशियो जरा निकालिए टी हाफ फर्स्ट एक्सपेरिमेंट के लिए और टी हाफ सेकेंड एक्सपेरिमेंट के लिए, तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो यहाँ पे जब रेशियो निकालेंगे तो देखिए ये हो जाएगा सी ए नॉट सेकेंड वाले एक्सपेरिमेंट के लिए और C A naught first experiment के लिए पावर एन माइनस वन। अब डेटा पॉइंट्स जो भी हमें दी गए हैं वो वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे, तो यहाँ से हमारा आ गया है n minus one is equal to point five, तो फाइनली हमारा ऑर्डर वन पॉइंट फाइव यहाँ से मिल गया फ्रेंड्स। सेवेंथ क्वेश्चन देखिए, एक सीरीज रिएक्शन है इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि the variation of C with reaction time will not show maximum if. चलिए देखिए, अब हम इस क्वेश्चन को समझने के लिए टाइम के साथ, ठीक है, टाइम के साथ ए और बी, ठीक है, इस बैच रिएक्टर में जो ये रिएक्शन हो रहा है उसमें कंसंट्रेशन प्रोफाइल ड्रॉ करेंगे विद टाइम, ठीक है ना। तो ए के कंसंट्रेशन क्या होगा फ्रेंड्स, ए का कंसंट्रेशन कॉन्टिन्यूअसली ड्रॉप होगा कि नहीं होगा, क्योंकि ये रिएक्शन टाइम के साथ कॉन्टिन्यूअसली होगी, तो यहाँ पे ये ए का कंसंट्रेशन कॉन्टिन्यूअसली ड्रॉप होगा। उसके बाद क्या होगा, जैसे जैसे रिएक्शन प्रोसीड होगी ये बी फॉर्म होगा, ठीक है ना। तो इनिशियली तो बी जीरो था, लेकिन विद टाइम बी फॉर्म होगा, ठीक है, बी फॉर्म होता जाएगा। तो जैसे ही बी का एप्रिसिएबल अमाउंट यहाँ पे फॉर्म हो जाएगा, ये रिएक्शन भी एक्टिवेट हो जाएगी। तो फॉर्मेशन और disappearance due to this reaction एक साथ होगा। तो शुरू में तो बी का कंसंट्रेशन बढ़ेगा क्योंकि ये रेट काफ़ी हाई होगा, क्योंकि कंसंट्रेशन ऑफ ए काफ़ी ज़्यादा है, देखिए काफ़ी ज़्यादा है, तो यही वाली रिएक्शन होगी ना, और बी का कंसंट्रेशन तो है नहीं यहाँ पे, तो ये वाली रिएक्शन तो ज़्यादा रेट से होगी नहीं, तो बी यहाँ पे क्या होगा, ये इनिशियली ये रिएक्शन हमारा ज़्यादा होगा, ये रिएक्शन कम होगा, तो बी एक्यूमुलेट होता जाएगा। लेकिन क्या होगा, टाइम के साथ ए का कंसंट्रेशन घटेगा, मतलब ये वाला रिएक्शन स्टेप हमारा, ये वाला जो रिएक्शन का रेट है वो डिक्रीज होगा क्योंकि ए का कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रहा है, जबकि इस रिएक्शन की रेट बढ़ेगी तो क्या होगा, एक मैक्सिमा आ जाएगा ना, और उसके बाद अगेन बी का कंसंट्रेशन घटने लगेगा। और सी का कंसंट्रेशन क्या होगा, इनिशियली जीरो होगा और बाद में वो कंसंट्रेशन कॉन्टिन्यूसली राइज करेगा, ठीक है ना। ठीक है, ये सी का कंसंट्रेशन, ये ए और ये बी फ्रेंड्स। लेकिन फ्रेंड्स ये वाला जो कर्व है ना बी के लिए, ये तभी फॉर्म होगा ना जब at t is equal to zero ये, ये वाले रिएक्शन की रेट ये वाले रिएक्शन की रेट से ज़्यादा हो, मतलब बी एक्यूमुलेट होगा तभी तो ये आपका राइजिंग कर्व आएगा और मैक्सिमा आएगा, समझ गए ना। अगर ये वाली रेट कम है कंपेयर टू दिस रेट तो क्या होगा, जितना भी ये बी फॉर्म हो रहा है वो इंस्टेंटली वो कन्वर्ट हो जाएगा किस में, सी में। तो यहाँ पे बी का जो कंसंट्रेशन होगा सेकेंड वाले केस में वो कुछ इस तरीके से होगा, कोई भी मैक्सिमा नहीं फॉर्म होगा और वो ऑलमोस्ट जीरो रहेगा विद रिस्पेक्ट टू टाइम, क्योंकि जितना भी बी फॉर्म हो रहा है ये रिएक्शन काफ़ी फास्ट है from t is equal to zero से ही, तो जो भी बी फॉर्म हो रहा है वो हमारा कन्वर्ट हो जा रहा है फाइनली सी में, इसलिए हमारा बी का कंसंट्रेशन प्रोफाइल कुछ इस तरीके से आता है। तो इस तरीके वाले जो है कंसंट्रेशन प्रोफाइल कब आएगा, उसके लिए हमें सबसे पहले rate of formation of B निकालना है। तो हमने जब rate of formation of B निकाला तो ये आ गया हमारा K one C A minus K two C B. अब t is equal to zero पे हमारा R B, t is equal to zero पे हमारा रेट आ गया कितना, जो भी इनिशियल कंसंट्रेशन था ए और बी का वो हमने पुट कर दिया। तो यहाँ पे सी ए की जगह पे C A naught, C B की जगह पे सी बी नॉट हमने पुट किया, तो ये rate of formation of B at time t is equal to zero हमें आ गया, ठीक है ना। अब अगर friends K two C B naught greater than होगा के वन सी ए नॉट से, तो आर बी का फॉर्मेशन का रेट क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा ना, माइनस। तो एक्चुअली निगेटिव नहीं होगा, एक्चुअली ये होगा कि जिस रेट से बी फॉर्म हो रहा है वो पूरा का पूरा सी कन, सी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आर बी के फॉर्मेशन की रेट इस केस में जीरो होगी। एक्चुअल रियल केस में मैथमेटिकली ये लग रहा है निगेटिव, जबकि प्रैक्टिकली वहाँ पे बी फॉर्म ही नहीं होगा, या फॉर्म होगा तो इंस्टेंटली वो सी में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अगर मैक्सिमा हो मैक्सिमा होने के लिए हमारा K one C A naught should be greater than K two C B naught, ये आपको याद रखना चाहिए, ठीक है, मैक्सिमा होने के लिए। और मैक्सिमा नहीं फाइंड आउट होने के लिए यहाँ पे क्या पूछा था, the variation of C B with reaction time will not show maximum, तो इस केस में मैक्सिमम नहीं शो करेगी, concentration of B will be almost zero at all the time. तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में एक एडियाबेटिक प्लग फ्लो रिएक्टर में simple reaction A to B हो रही है, ठीक है। फीड हमारा प्योर ए है और इनिशियल कंसंट्रेशन उसका यहाँ पे दिया गया है 2 किलोमोल पर मीटर क्यूब, और वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट भी हमें गिवन है, इनलेट टेम्परेचर हमें 500 केल्विन गिवन है, ठीक है, और कन्वर्जन हमारा एट एग्जिट है हमारा 20%, ठीक है। तो हमें आउटलेट का टेम्परेचर फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को फ्रेंड्स हम दो मेथड से सॉल्व कर सकते हैं, एक लेवेंसपील में जो कन्वर्जन वाला फॉर्मूला दिया गया है उससे सॉल्व कर सकते हैं, और दूसरा हम बेसिक एनर्जी बैलेंस से सॉल्व कर सकते हैं। तो हम दोनों मेथड से सॉल्व करके आपको दिखा दे रहे हैं, जो भी आपको ईजी पड़े उस मेथड को आपको फॉलो करना है, ठीक है। लेकिन मेरे हिसाब से GATE के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए आप फॉर्मूले बेस्ड पे ही जाएंगे तो आपका क्वेश्चन जल्दी से सॉल्व हो जाएगा, टाइम बचेगा और उस टाइम का आप यूज कर सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने में, ठीक है। और मिस्टेक के चांसेस भी यहाँ पे कम रहेंगे, जबकि आप बेसिक एनर्जी बैलेंस से सॉल्व करने जाएंगे तो कई सारी टर्मिनोलॉजी उसमें आपको क्लियर होनी चाहिए और आपका कैलकुलेशन मिस्टेक भी वहाँ पे नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम फार्मूला बेस से सॉल्व करेंगे। तो ये सिंपली है conversion is equal to minus C P delta T. ये फ्रेंड्स क्या होता है कि energy required, energy required to raise feed to final temperature T two, ठीक है, और ये heat of reaction at temperature T two, ठीक है, ये फॉर्मूला है फ्रेंड्स, इसको आप याद रखिए। तो यहाँ पे फीड में क्या है, प्योर ए है ना, ठीक है। तो अच्छा ये जो है ऊपर जो दिया है सीपी डेल्टा टी, ये पर मोल में होता है friends, energy required to raise feed temperature to T two per mole, ठीक है। तो इसमें भी आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। यहाँ आप हो सकता है कि मास फ्लो रेट या मोलर फ्लो रेट से मल्टीप्लाई कर देंगे, लेकिन यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, फॉर्मूले में कहीं पे भी मोलर फ्लो रेट ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
ठीक है ना। अब देखते हैं सीपी की वैल्यू कितनी दी गई है, 100 किलो जूल पर किलो मोल पर केल्विन। तो यहाँ पे हम 100 हमने पुट कर दिया और फाइनल टेम्परेचर टी हमने अज्यूम किया टी माइनस फाइव हंड्रेड। अच्छा, अब हमें यहाँ पे जो ये delta H T heat of reaction लिखना है वो फाइनल टेम्परेचर टी पे लिखना है फ्रेंड्स। तो इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है friends, delta H two at temperature two is equal to delta H one plus T one to T two del C P D T. ये फॉर्मूला होता है ना, अगर आप आपका heat of reaction T one temperature पे दिया है और हमें फाइंड आउट करना है heat of reaction T two temperature पे, तो हम इस फॉर्मूले का यूज करके टी टू टेम्परेचर पे heat of reaction find out कर सकते हैं, है ना। तो हमें क्वेश्चन में दिया गया है 298 केल्विन पे हीट ऑफ रिएक्शन, है ना। तो हम सबसे पहले फाइंड आउट करेंगे heat of reaction at temperature T. तो इस फॉर्मूले का यूज करेंगे तो ये हो जाएगा delta H two ninety eight plus integration ये वाला होगा टी वन से टी टू, टी वन कितना है 298, ठीक है, और टेम्परेचर टी तक del C P into D T. अच्छा, इसमें डेल सी पी कौन सा क्वांटिटी होता है फ्रेंड्स, ये प्रोडक्ट का summation of heat capacity of product minus summation of heat capacity of reactant. और इस केस में C P A C P B दोनों 100 किलो जूल पर किलो मोल केल्विन है, तो डेल सी पी यहाँ पे हो जाएगा जीरो, तो ये पूरा का पूरा टर्म हो जाएगा जीरो। तो सिंपली हमारा यहाँ पे delta H T is equal to delta H two ninety eight आ जाएगा, ठीक है, दोनों सेम आ जाएगा। तो हम पुट कर देंगे, वो कितना है माइनस फिफ्टी थाउजेंड हमने यहाँ पे पुट किया, कन्वर्जन हमने यहाँ पे पुट किया, 100 को यहाँ से डिवाइड कर दिया, तो हमारा देखिए फाइनल टेम्परेचर 600 आ गया फ्रेंड्स, ठीक है। अच्छा, अब हम एनर्जी बैलेंस से इसको सॉल्व करते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए यहाँ पे रिएक्टेंट है और 500 केल्विन पे हमारा रिएक्शन हो रहा है। इनिशियली हमने अज्यूम किया कि 500 पे रिएक्शन हुआ, तो यहाँ क्या होगी, हीट प्रोड्यूस होगी ना। तो हीट कितनी प्रोड्यूस होगी फ्रेंड्स, देखिए हीट प्रोड्यूस होगी जो हीट ऑफ रिएक्शन है into conversion into inlet molar flow rate. कितना है inlet molar flow rate, delta H into conversion into molar flow rate of A. यही आपका हीट प्रोड्यूस होगा ना।
अब चलिए एक एक टर्म को देखते हैं। सबसे पहले डेल्टा एच को देखते हैं। डेल्टा एच मैंने यहाँ पे लिखा है फिफ्टी थाउजेंड। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में देखिए डेल्टा एच दिया था टू नाइन्टी एट पे, लेकिन अभी हमने पिछले जो एक्सप्लेनेशन में हमने प्रूव किया था ना कि delta H T is equal to delta H two ninety eight, इसीलिए फाइव हंड्रेड केल्विन पे भी या किसी भी टेम्परेचर पे ये डेल्टा एच फिफ्टी थाउजेंड ही रहेगा। तो फर्स्ट टर्म हमारा हो गया। सेकेंड है कन्वर्जन, कन्वर्जन ट्वेंटी परसेंट है तो यहाँ पे हमने पॉइंट टू पुट कर दिया, ठीक है। अब ये थर्ड है हमारा molar flow rate of A, तो इसके लिए इनलेट पे कंसंट्रेशन हमारा दिया है, देखिए कितना, two kilo mole per metre cube, two kilo mole per metre cube. और वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट हमारा गिवन है point zero one metre cube per second. Sorry friends, यहाँ मिस्टेक मैंने कर दिया था, अभी मैं करेक्ट कर दिया हूँ। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं, समझ गए। तो डेल्टा एच तो आपने लिख दिया, कन्वर्जन भी लिख दिया, अभी एफ ए ये वाला टर्म हमें लिखना है, ठीक है। तो molar flow rate of A is simply multiplication of concentration into volumetric flow rate. देखिए मीटर क्यूब कैंसिल हो जाएगा और किलो मोल पर सेकेंड यहाँ पे आ जाएगा फ्लो रेट, ठीक है। तो ये आ गया point zero two kilo mole per second, तो वही हमने यहाँ पे पुट किया है। तो टोटल जो एनर्जी प्रोड्यूस होगी ना फ्रेंड्स पर सेकेंड, वो होगी two hundred kilo joule per second, ठीक है। Two hundred kilo joule per second energy यहाँ पे प्रोड्यूस होगी। अब देखिए यहाँ पे हेस लॉ से देखिए क्या है कि फाइव हंड्रेड पे रिएक्शन हो रहा है, हमने अज्यूम किया कि फाइव हंड्रेड पे ही रिएक्शन हो रहा है, उससे two hundred kilo joule per second energy हमारी प्रोड्यूस होगी और वो क्या करेगी, प्रोडक्ट यहाँ पे आ गया ना, यहाँ पे रिएक्टेंट था, यहाँ पे प्रोडक्ट था, प्रोडक्ट के टेम्परेचर को अब ये फाइव हंड्रेड से टी तक ये रीच कराएगी, ठीक है। तो अब हमें सिंपली क्या क्या करना है, Q is equal to summation M C P. तो यहाँ से आप देखेंगे Q is equal to summation of M C P D T, किसका, प्रोडक्ट का फ्रेंड्स, ठीक है ना, प्रोडक्ट का हमें करना है। तो सबसे पहले हमें प्रोडक्ट का मोलर फ्लो रेट पता होना चाहिए, और हमारा प्रोडक्ट में ए एंड बी दोनों है ना, और दोनों का हमें हीट कैपेसिटी दिया है और टेम्परेचर डी टी नहीं डेल्टा टी करिए, ठीक है, डेल्टा टी।
ठीक है, तो सबसे पहले हम मोलर फ्लो रेट हमें निकालना पड़ेगा प्रोडक्ट में कितना है। तो देखिए ए का मोलर फ्लो रेट अभी हमने निकाला था, कितना था, point zero two kilo mole per second. ठीक है, अब देखिए ट्वेंटी परसेंट जब ये कन्वर्ट होगा ना फ्रेंड्स, तो ये कितना सब्सट्रैक्ट हो जाएगा, minus zero point zero zero four kilo mole per second. ठीक है, तो इतना सब्सट्रैक्ट होने के बाद प्रोडक्ट में ये बचेगा, प्रोडक्ट, अ, फाइनली ये बचेगा पॉइंट जीरो वन सिक्स। तो और बी कितना फॉर्म होगा, point zero zero four, twenty percent conversion की वजह से। तो जो प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का मिक्सचर होगा उसमें ए और बी दोनों प्रेजेंट रहेगा फ्रेंड्स, ठीक है ना, और इतना मोलर फ्लो रेट से प्रेजेंट रहेगा। तो अब हम जब ने हीट बैलेंस किया, क्योंकि ये रिएक्शन हमें एडियाबेटिक रिएक्शन दिया गया, रिएक्टर एडियाबेटिक रिएक्टर दिया गया था, तो जो भी Chemical Reaction से हीट प्रोड्यूस होगा वो प्रोडक्ट के टेम्परेचर को, प्रोडक्ट मिक्सचर के टेम्परेचर को 500 से टी हन-, टी डिग्री सेंटीग्रेड तक ये राइज कर देगा। ठीक है, तो इसीलिए हमने ये टर्म लिखा है Q is equal to summation M C P delta T। ठीक है, तो 200 आपका Q हो गया और ये हो गया flow rate of A, heat capacity of A and T final temperature minus 500। और इसी तरीके से ये B का मोलर फ्लो रेट, B का हीट कैपेसिटी और ये डेल्टा टी। तो यहाँ से हमारा आ गया फाइनल टेम्परेचर। इसको सॉल्व करने के बाद ये 600 केल्विन हमारा फाइनल टेम्परेचर हो जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, नाइन्थ क्वेश्चन फ्रेंड्स, ये डेरिवेशन वाला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, लेकिन हम इसको क्या करेंगे, फार्मूला बेस से सॉल्व करेंगे। एक फार्मूला मैंने, अ, जनरेट किया है जिसकी मदद से आप इसको बिना डेराइव किए हुए सॉल्व कर सकते हैं फ्रेंड्स। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि हेट्रोजीनियस इरिवर्सिबल कैटालिटिक रिएक्शन है जिसमें A gas B gas react करके बना रहा है सी गैस। ठीक है, और सरफेस रिएक्शन में क्या हो रहा है कि ए भी एड्जॉर्ब हो रहा है, बी भी एड्जॉर्ब हो रहा है और सी भी एड्जॉर्ब हो रहा है। ठीक है, इसका मतलब ये कौन सा मैकेनिज्म फॉलो कर रहा है, ये Henshilwood and Langmuir mechanism, L H Langmuir and Henshilwood mechanism को फॉलो कर रहा है। देखिए ए क्या होगा, सरफेस पे एड्जॉर्ब हो जाएगा और बी गैस से भी डिफ्यूज होकर सरफेस पे आएगा और यहाँ पे एड्जॉर्ब होगा, और दोनों adsorb A adsorb B surface पे रिएक्ट करके एड्जॉर्ब सी बनाएंगे और फाइनली ये सी एस जो है डिसॉर्ब होके गैस फेज में चला जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसके लिए हमें overall order, overall reaction rate हमें फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम फार्मूले बेस पे इसको फाइंड आउट करते हैं, उसके बाद मैं इसको डेराइव करके भी आपको शो कर देता हूं कि कैसे ये एक्सप्रेशन आएगा। सबसे पहले हम फार्मूला बेस करते हैं कि ओवरऑल जो रेट है R A O is numerator में आपका आएगा के एक constant into P A P B P C, जितने भी रिएक्टेंट्स हैं सबका मल्टीप्लिकेशन न्यूमरेटर में हमें लिखना पड़ेगा। और डिनोमिनेटर में फ्रेंड्स हमें क्या लिखना पड़ेगा, one plus K A P A K B P B, ये क्या है, के ए के बी ये सब एड्जॉर्प्शन इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हैं, और पी ए पी बी ये सब हमारा partial pressure of A partial pressure of B ऐसे सब हैं। अच्छा, इसमें जो हमें लिखना है फ्रेंड्स ये रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स दोनों के लिए लिख-, लिखना है, ठीक है। इसको हमें रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों के लिए लिखना है, और वो रिएक्टेंट या प्रोडक्ट जो कि एड्जॉर्ब हो रहा है कैटलिस्ट के सरफेस पे, ठीक है। और ऊपर केवल रिएक्टेंट था, ये ध्यान रखना है आपको। फिर उसके बाद ये इसका पूरा पावर का एक टर्म आता है एन, और ये एन हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, ये है नंबर ऑफ रिएक्टेंट्स एड्जॉर्ब। जितने total number of reactant surface पे एड्जॉर्ब होंगे वो हमारा एन होगा यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं डायरेक्टली बिना डेराइव किए। तो हम यहाँ पे आर ए लिखेंगे डायरेक्टली, ये हो जाएगा कांस्टेंट के, और कौन कौन सा रिएक्टेंट है देखिए इसमें, देखिए रिएक्टेंट का पार्शियल प्रेशर का मल्टीप्लिकेशन करना है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए रिएक्टेंट्स का पार्शियल प्रेशर का मल्टीप्लिकेशन करना है, तो यहाँ पे रिएक्टेंट्स हमारा है ए एंड बी फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ पे K into P A P B, numerator तो हमारा आ गया बहुत ही आसानी से। डिनोमिनेटर हमें क्या करना है, वन प्लस, अब ये एड्जॉर्प्शन कोफिशिएंट के मल्टीप्लिकेशन के साथ का मल्टीप्लिकेशन पार्शियल प्रेशर के साथ हम लिखते चले जाएंगे, ठीक है। तो इसमें हमें लिखना है क्या, वो सारे रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट जो कि एड्जॉर्ब हो रहे हैं। तो इस रिएक्शन में आप देखिए ए भी एड्जॉर्ब हो रहा है, बी भी एड्जॉर्ब हो रहा है, और प्रोडक्ट भी इस बार लिखना है तो सी भी एड्जॉर्ब हो रहा है, सी को भी लिखना है। K A P A plus K B P B plus K C P C, ठीक है। इसका पावर एन लिखना है। एन कितना है, नंबर ऑफ रिएक्टेंट्स एड्जॉर्ब। तो इस क्वेश्चन में देखिए रिएक्टेंट्स कौन कौन है, ए और बी, और दोनों एड्जॉर्ब हो रहा है तो एन यहाँ पे टू आ जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये हमें ओवरऑल रेट एक्सप्रेशन आ गया फ्रेंड्स। तो देखिए कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, डी ऑप्शन यहाँ पे मैच कर रहा है। वेट, एक प्रॉब्लम है फ्रेंड्स इसमें, देखिए न्यूमरेटर यहाँ पे आपका कुछ अलग दिख रहा है, फ्रेंड्स एक्चुअली ये जो कांस्टेंट है ना के, ये सारे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का मल्टीप्लिकेशन के साथ लिखा गया है, ठीक है। तो आप इसको फाइनली अगर इक्विलिब्रियम, एडजॉर्प्शन इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के साथ लिखना चाहेंगे तो के, के ए, के बी, ठीक है, पी ए, पी बी भी लिख सकते हैं न्यूमरेटर में, और डिनोमिनेटर में सेम टर्म आपका आ जाएगा। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना कि यहाँ पे एक ही कांस्टेंट है और यहाँ पे, अ, जो हमारा ऑप्शंस दिया गया है उसमें थ्री कांस्टेंट के ए के बी हैं, तो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। के ए के बी ये सब कांस्टेंट हैं, इसीलिए सबको, अ, अ, कपल करके एक ही कांस्टेंट यहाँ पे रख दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा डी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो गया। अब चलिए हम इस क्वेश्चन को डिराइव करेंगे। अच्छा, उसके पहले एक वेरिएशन हम लोग देख लेते हैं। मान लीजिए इस क्वेश्चन में दिया होता कि हमारा बी एब्जॉर्ब नहीं हो रहा है, ठीक है, only A and C adsorb होगा, तब ये ए, हमारा ओवरऑल रेट कैसा बनता। तो देखिए के पी ए पी बी ये तो होता ही आपका न्यूमरेटर में, क्योंकि रिएक्टेंट्स का सिंपली पा-, पार्शियल प्रेशर का मल्टीप्लिकेशन लिखना होता है, डिवाइडेड बाई यहाँ पे देखिए इस टर्म में वन प्लस और सारे रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट जो भी एड्जॉर्ब हो रहा है उसका एड्जॉर्प्शन कोफिशिएंट और पार्शियल प्रेशर का मल्टीप्लिकेशन, तो बी तो एड्जॉर्ब हो रहा ही नहीं रहा, तो बी हमारा यहाँ से रिमूव हो जाएगा। और नंबर ऑफ रिएक्टेंट्स एड्जॉर्ब कौन सा है इस बार, बी तो एड्जॉर्ब हो रही है, ओनली ए एब्जॉर्ब एड्जॉर्ब हो रहा है, तो यहाँ पे पावर भी वन हो जाता। तो अगर ऐसा केस हमारा यहाँ पे गिवन होता इस क्वेश्चन में तो हमारा ओवरऑल रेट ये हो जाता फ्रेंड्स, ठीक है। तो कोई भी वेरिएशन दे आप इस फॉर्मूले से बहुत आसानी से फाइनल आंसर तक आप पहुँच सकते हो, रीच कर सकते हो। अब चलिए हम लोग डेरिवेशन देख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए ये जो मैकेनिज्म मैंने बताया, सरफेस पे एड्जॉर्ब होने वाला, ए यहाँ से गैस से आएगा, सरफेस पे एड्जॉर्ब हो जाएगा, बी यहाँ से आएगा गैस फेज से, और सरफेस पे ये कैटलिस्ट का सरफेस मैंने ड्रॉ किया है फ्रेंड्स, यहाँ पे एड्जॉर्ब हो जाएगा। अब दोनों यहाँ पे रिएक्ट करके सी एस बना लगेंगे। तो ये जो स्टेप है ना friends, adsorb A plus adsorb B gives adsorb C, यही हमारा क्या होता है, रेट कंट्रोलिंग स्टेप होता है फ्रेंड्स, ये आपको याद रखना चाहिए। और ये वाले रिएक्शन क्या है, A plus S surface gives A S, ये इंटरमीडिएट जो फॉर्म होता है। फिर ऐसे ही बी सरफेस से रिएक्ट करके ये इंटरमीडिएट फॉर्म करेगा, फिर हमारा सरफेस पे रिएक्शन करेगा, और यही हमारा रेट कंट्रोलिंग स्टेप होता है। और सिमिलरली ये सी एस के लिए भी हमारा डिसॉर्प्शन वाला रिएक्शन हमने लिख दिया, ठीक है। अब देखिए एड्जॉर्प्शन के लिए हम कैसे लिखेंगे, जो फॉरवर्ड रेट होगी के वन के टू, ऐसा हमने अज्यूम किया, फॉरवर्ड रिएक्शन और बैकवर्ड रिएक्शन। तो इक्विलिब्रियम पे दोनों सेम होगा ना रेट, तो ये फॉरवर्ड रिएक्शन हो गई, ये बैकवर्ड रिएक्शन हो गई। फॉरवर्ड रिएक्शन क्या है, के वन ए का कंसंट्रेशन वो हमने पी ए रखा है, और सी एस क्या है फ्रेंड्स, सी एस है concentration of vacant active sites. अच्छा, अब ये टर्म आपको समझ में नहीं आ रहा होगा ये सी एस क्या है, उसको समझने के लिए हमने यहाँ पे एक कैटलिस्ट लिया है, ठीक है, और ये जो ब्लू कलर से डॉट ड्रॉ किया है ये है टोटल एक्टिव साइट्स, ठीक है, टोटल एक्टिव साइट्स हैं, ये ब्लू सारे एक्टिव साइट्स हैं। इस पे क्या है, इस साइड पे ए एड्जॉर्ब हुआ, इस साइड पे बी एड्जॉर्ब हुआ और इस साइड पे सी एड्जॉर्ब हुआ, और ये जो है ये वैकेंट साइट्स हैं फ्रेंड्स, सी एस ये वैकेंट साइट्स हैं। तो टोटल जो कंसंट्रेशन होगा एक्टिव साइट्स का, ये सारे एक्टिव हैं, वो कितना होगा कि कंसंट्रेशन ऑफ ए एड्जॉर्ब वाली साइड, फिर बी वाली साइड, फिर सी वाली साइड, इस जिस पे कि ए बी सी एड्जॉर्ब है, ठीक है। उसके अलावा ये बचता है वैकेंट साइट्स। तो ये सी एस क्या है, कंसंट्रेशन ऑफ वैकेंट साइट्स। तो टोटल कंसंट्रेशन आपका हो जाएगा एक्टिव साइट्स का concentration of vacant sites plus ये ए बी सी जो एड्जॉर्ब साइट्स हैं, ठीक है। अच्छा, तो यहां से फ्रेंड्स ये जो K two by K one है, अब हम देखते हैं कि अपना एड्जॉर्प्शन वाला रिएक्शन जो K two by K one है ना फ्रेंड्स, वो क्या हो जाएगा, एड्जॉर्प्शन इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। तो यहां से सी ए एस नहीं, K one by K two, sorry, K A क्या हो जाएगा आपका, K one by K two ना, इक्विलिब्रियम एड्जॉर्प्शन कांस्टेंट, ठीक है। तो यहां से सी ए एस सिंपली आ गया K A, K A adsorption equilibrium coefficient into P A into C S friends, ठीक है। इसी तरीके से सिमिलरली इन तीनों, इस रिएक्शन के लिए और इस रिएक्शन के लिए आप सी बी एस और सी सी एस ये दोनों टर्म आप लिख सकते हो, है ना, ये दोनों टर्म आप लिख सकते हो। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, ओवरऑल रेट। तो overall rate, rate governing step ये है, तो माइनस आर ए हो जाएगा इस रिएक्शन का रेट कांस्टेंट, ठीक है, इनटू ये C A S concentration of adsorb A और कंसंट्रेशन ऑफ एड्जॉर्ब बी, इसका मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। अच्छा, अब हम क्या करेंगे, सी ए एस हमने यहाँ पे फाइंड आउट किया है और सी बी एस हमने यहाँ पे फाइंड आउट किया है, इन दोनों को हमने यहाँ से और यहाँ से पुट कर दिया यहाँ पे, तो ये आ जाएगा K into K, K into K A P A, K B P B और सी एस का होल स्क्वायर। देखिए ये जो सी एस का टर्म है ये स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अब हमें सी एस को फाइंड आउट करना पड़ेगा फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ से सी एस को फाइंड आउट करिए, क्या करेंगे हम कि C A S, C B S और सी सी एस की जगह पे ये जो हमने फाइंड आउट किया है ना, ये सारे टर्म रखेंगे। यहाँ पे रखेंगे के सी पी सी सी एस और यहाँ पे रखेंगे के बी पी बी सी एस और यहाँ पे हम रखेंगे के ए पी ए सी एस, ठीक है। इन तीनों में हमने पुट कर दिया। तो अब देखिए सी एस, यहाँ पे सी एस, यहाँ पे सी एस, यहाँ पे सी एस, ये हमारा कॉमन है, ये हमने लिखा टोटल सी टी, ठीक है। सी एस यहाँ पे हमने कॉमन ले लिया और ये पूरा टर्म इधर लाके डिवाइड कर दिया, तो हमारा ये सी एस भी आ गया। सी एस कितना आ गया, C T upon one plus K A P A K B P B plus K C P C. अब इसी सी एस को फ्रेंड्स हम ये जो हमने फाइंड आउट किया है, ये जो रेट एक्सप्रेशन में सी एस का होल स्क्वायर था, इसकी जगह पे हम पुट कर देंगे, है ना, जो हमने ये सी एस फाइंड आउट किया है। तो जैसे ही हमने ये सी एस फाइंड आउट किया है उसको हमने पुट किया, तो ये हो जाएगा C T square divided by one plus K A P A K B P B K C P C का होल स्क्वायर, ठीक है। अब ये जो सी टी स्क्वायर और ये कांस्टेंट के, इसको आपने मल्टीप्लाई करके के डैश लिख दिया, ठीक है, और ये के A P B P A P B, तो हमारा देखिए कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो गया, ऑप्शन डी हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया। अब इसको फर्दर भी कई लोग इसको सिंप्लीफाई करके सिंपल इन ये चूंकि ये तीनों ही कांस्टेंट है तो इनकी जगह पे एक सिंपल एक कांस्टेंट के P A P B upon one plus K A P B K A K K A P A K B P B K C P C का होल स्क्वायर भी पुट कर सकते हैं यहाँ पे फ्रेंड्स, ठीक है। तो ऑप्शन में जो दिया रहेगा उसके अनुसार आपको यहाँ पे करना है, ठीक है। तो आप देख लिए फॉर्मूले से भी कैसे कैलकुलेट किया आपने और डेराइव करके भी इसको कैसे आपने सॉल्व किया फ्रेंड्स, ठीक है। इस क्वेश्चन में फ्रेंड्स एक elementary second order liquid phase reaction हमें गिवन है, देखिए, ठीक है। और ये आइसोथर्मली प्लग फ्लो रिएक्टर में जिसकी कैपेसिटी वन मीटर क्यूब है उसमें ये रिएक्शन हो रहा है फ्रेंड्स। इनलेट फ्लो रेट है जो वो है टेन मीटर क्यूब पर आवर और कंसंट्रेशन इसमें ए का और बी का दोनों हमें गिवन है और वो है two kilo mole per metre cube friends.
और एट दिस कंडीशन कन्वर्जन यहाँ पे हमारा 50% है, ठीक है। अब क्या किया गया फ्रेंड्स सेकेंड केस में कि इफ स्टील टैंक रिएक्टर मतलब mixed flow reactor of volume 2 metre cube capacity is installed in series upstream of plug flow reactor, what is conversion in new reactor system. इसमें क्या किया गया, ये जो प्लग फ्लो रिएक्टर था ना फ्रेंड्स, इसके अप स्ट्रीम में मतलब इसके पहले एक mixed flow reactor of volume 2 metre cube series में ऐड कर दिया गया। तो अब यहाँ पे क्या कन्वर्जन है ये हमें फाइंड आउट करना है। इसको, इस लाइन को आपको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा ना कि 2 metre cube capacity is installed in series, यहाँ ब्रैकेट में लिखा upstream of plug flow reactor. कई लोग क्या करेंगे कि इस मिक्स्ड फ्लो रिएक्टर को प्लग फ्लो के बाद भी, अ, इंस्टॉल करके फाइनल कन्वर्जन निकाल सकते हैं, तो ऐसे में उनका क्वेश्चन, उनका आंसर गलत आ जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो क्वेश्चन को बहुत ध्यान से आपको पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले फर्स्ट केस के लिए हम ले, हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे एक प्लग फ्लो रिएक्टर है और inlet concentration C A naught है, 50% कन्वर्टर, कन्वर्जन रहेगा, तो फाइनल कंसंट्रेशन इसका C A naught by two हो जाएगा और वॉल्यूम इसका 1 मीटर क्यूब है, ठीक है। सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन है फ्रेंड्स, ठीक है। तो हमारा सबसे पहले परफॉर्मेंस इक्वेशन कितना हो जाएगा, tau minus D C A by minus R A, और ये कंसंट्रेशन कहाँ से, सी ए नॉट से सी ए नॉट बाई टू तक जाएगा ये, है ना। अब क्या होगा, माइनस आर ए की जगह पे हम क्या पुट करेंगे, D C A by K C A C B, है ना, के सी ए सी बी। और इनलेट पे देखिए ए और बी का कंसंट्रेशन सेम है और स्टोइकियोमेट्री भी सेम है, स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट भी सेम है। इसका मतलब ए और बी का कंसंट्रेशन हमेशा सेम रहेगा ना, C A is equal to C B. तो हम यहाँ पे सी बी की जगह पे सी ए पुट कर देंगे, तो यहाँ पे के सी ए का होल स्क्वायर हमारा आ जाएगा। अब यहाँ पे दो वेरिएबल से हमें हैंडल नहीं करना है जिसमें कि ए और बी दोनों था, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ केवल एक वेरिएबल है और वो है कंसंट्रेशन ऑफ ए। अब ये इसको इंटीग्रेट करना और ज़्यादा आसान हो गया। अब हमने इंटीग्रेट किया, सारी वैल्यूज रखी, ठीक है। वैल्यूज कौन सी रखी, final concentration C A naught by two लिखा और इनिशियल कंसंट्रेशन यहाँ पे सी ए नॉट तो हमने रखा ही, और यहाँ पे कितना वन मीटर क्यूब वॉल्यूम था और ये वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट टेन हमने पुट किया यहाँ पे। तो यहाँ से फ्रेंड्स हमें आ गया के C A naught is equal to ten, C A naught two already given है, तो यहाँ से हमें रेट कांस्टेंट की वैल्यू मिल गई फ्रेंड्स, ठीक है। फर्स्ट, फर्स्ट पार्ट में हमें रेट कांस्टेंट की वैल्यू मिल गई। सेकेंड पार्ट में अब हम देखते हैं कि क्या होता है। अब हमने क्या किया है, यहाँ पे एक मिक्स्ड फ्लो रिएक्टर सीरीज में पहले ही यहाँ पे लगा दिया है। तो हम क्या करेंगे, इनलेट कंसंट्रेशन यहाँ पे सी ए नॉट और यहाँ पे जो कंसंट्रेशन है फ्रेंड्स उसको सी ए डैश लिखेंगे, जो कि outlet of mixed flow reactor है। उसके बाद जो फाइनल कंसंट्रेशन है उसको हम यहाँ पे सी ए पुट करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे मिक्स्ड फ्लो रिएक्टर के लिए परफॉर्मेंस इक्वेशन लिखेंगे, तो वो हो जाएगा tau is equal to C A naught minus जो फाइनल कंसंट्रेशन है सी ए डैश और rate at the final concentration. तो rate at the final concentration यहाँ पे हो जाएगा के सी ए डैश का होल स्क्वायर, ठीक है। के की वैल्यू हमें पता है फाइव, ठीक है, हमने के की वैल्यू यहाँ पे फाइव रखा और टाउ वन बाई टेन रखा है ना, नहीं टाउ यहाँ पे देखिए टू मीटर क्यूब है फ्रेंड्स यहाँ पे इस बार वॉल्यूम, तो टाउ हो जाएगा V by V naught, V हमारा टू है और वी नॉट जो, अ, अ, वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट है वो कितना है टेन, तो ये हो जाएगा टू के बाई टेन यहाँ पे, ठीक है। तो ये देखिए एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपको बन किया, तो यहाँ से इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने पे जो final concentration of mixed flow reactor है वो हमारा आ गया वन मोल पर मीटर क्यूब। अब हम इस प्लग फ्लो रिएक्टर के लिए परफॉर्मेंस इक्वेशन लिखेंगे, जो कि है space time is equal to V by V naught, ये है मॉलिक्यूल, वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट, और सिंपली ए और बी का अभी भी कंसंट्रेशन सेम ही है, तो यहाँ पे डायरेक्टली हमने के से सी ए स्क्वायर रख दिया और इसको इंटीग्रेट किया। कहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेट किया इस बार, सी ए डैश से फाइनल कंसंट्रेशन सी ए तक, ठीक है ना। तो हमें ये एक्सप्रेशन मिल गया फ्रेंड्स। के की वैल्यू फाइव है, हमने यहाँ पे पुट किया तो यहाँ से आ गया point five is equal to one by C A minus, अब देखिए सी ए डैश कितना है, अभी हमने यहाँ पे फाइंड आउट किया था वन, तो उसको भी हमने पुट कर दिया, तो यहाँ से आपका आ गया फाइनल कंसंट्रेशन आ गया टू बाई थ्री फ्रेंड्स, ठीक है, टू बाई थ्री सिंपली। तो कन्वर्जन हमें निकालना है, ओवरऑल कन्वर्जन निकालना है फ्रेंड्स। इस क्वेश्चन में पूछा था कि what conversion can be expected in new system of reactors, तो यहाँ से लेके यहाँ तक का कन्वर्जन हमें निकालना है, तो वो हो जाएगा C A naught minus C A divided by C A naught, तो यहाँ से ये आ गया टू बाई थ्री फ्रेंड्स, ठीक है।
टू बाई थ्री हमारा कन्वर्जन हो गया। इस lecture का ये लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, लेकिन ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इसको कम ही लोग सॉल्व कर पाए होंगे, इसलिए इसको ध्यान से इस क्वेश्चन को आप समझने की कोशिश करिए, ठीक है ना। देखिए लिक्विड फेज रिएक्शन है और वो रिएक्शन एक पीएफआर में हो रहा है, प्लग फ्लो रिएक्टर में, ठीक है। और जो रिएक्शन है वो पैरेलल रिएक्शन है जिसमें कि ए और सी दो रिएक्टेंट हैं, वो फॉर्म कर रहे हैं ये टू बी प्लस पी, और उसके साथ साथ पैरेलली क्या हो रहा है कि ए भी डी फॉर्म कर रहा है। Rate of formation of P हमें दिया गया है और rate of formation of D भी हमें गिवन है, ठीक है, एक्सप्रेशन हमें गिवन है। तो हमें फाइंड आउट करना है what is the ratio of moles P formed of to the D form at the exit. यहाँ पे, यहाँ पे हमें फाइंड आउट करना है कि ratio of moles of P form divided by नहीं, ratio of moles of P form divided by moles of D form, ठीक है। और सी का कन्वर्जन जो है फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में दिया गया है फिफ्टी परसेंट, और कोई भी प्रोडक्ट बी या पी या डी में से इस फीड पे नहीं है फ्रेंड्स। फीड पे क्या है, सिंपली ए है या सी है, और दोनों का कंसंट्रेशन यहाँ पे हमें गिवन है टू किलो मोल पर मीटर क्यूब, तो हमने यहाँ पे लिख लिया है। अब देखिए यहाँ पे आउटलेट पे सी का कंसंट्रेशन कितना हो जाएगा friends, C C naught one minus X, तो ये हो जाएगा वन किलो मोल पर मीटर क्यूब आपका सी का कंसंट्रेशन। अच्छा, इस रिएक्शन में सी किस रिएक्शन में कंज्यूम होगा, फर्स्ट रिएक्शन में कंज्यूम होगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो सी कितना, पी कितना फॉर्म होगा, पी भी हमारा one kilo mole पर मीटर क्यूब हमारा फाइनल पे कंसंट्रेशन आएगा। इसके अलावा बी भी यहाँ पे फॉर्म होगा, उसका कंसंट्रेशन आ जाएगा टू किलो मोल पर मीटर क्यूब, ठीक है, ये आउटलेट पे आएगा। इसके अलावा सी डी भी आउटलेट पे रहेगा और ए रिमेनिंग जो अनरिएक्टेंट है वो तो बचा ही रहेगा। तो ये दोनों अभी हमें पता नहीं है, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को फ्रेंड्स सॉल्व करने के लिए आपको क्या, किस मेथड का यूज करना है, इंस्टेंटेनियस फ्रैक्शनल यील्ड, और उसको हम इंस्टेंटेनियस फ्रैक्शनल यील्ड को इंटीग्रेट करेंगे ओवर द पीएफआर, तो हमें ओवरऑल फ्रैक्शनल यील्ड हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले इंस्टेंटेनियस फ्रैक्शनल यील्ड हम फाइंड आउट करते हैं। वो क्या होता है फ्रेंड्स, नम, rate of formation of Desired product upon rate of reactant A consumed, ठीक है। तो टोटल ए कितना कंज्यूम हो रहा है डिवाइडेड, ये होता है डिनोमिनेटर में, और न्यूमरेटर में क्या होता है कि total desired product P formed, ठीक है ना। तो हम, हमें rate of formation of P दिया गया था तो हमने ऊपर यहाँ पे रख दिया K one C A C C, और rate of consumption of A क्या हो जाएगा, दोनों ही रिएक्शन की वजह से जितना ए कंज्यूम होगा ना, तो दोनों ही रिएक्शन में ये कंज्यूम होगा, तो हम रेट एक्सप्रेशन को सिंपली हम ऐड कर देंगे। इतना कंज्यूम होगा आपका पी फॉर्म होने में और इतना कंज्यूम होगा डी फॉर्म करने में, ठीक है। तो यहाँ से सी ए कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में मल्टीप्लिकेशन के साथ है, तो ये सिंपली आ जाएगा K one C C divided by K one C C plus K two friends, ठीक है। तो ये तो क्या होगा फ्रेंड्स कि किसी इंस्टेंट पे होगा, क्योंकि देखिए प्लग फ्लो रिएक्टर में हर एक पॉइंट पे कंसंट्रेशन अलग अलग रहेगा ना। जैसे कि यहाँ पे कंसंट्रेशन पूरे ही इस डिस्क में, ये जो थिन डिस्क बन रहा है पूरे इस थिन डिस्क में कुछ और होगा, यहाँ पे कुछ और होगा, ऐसे ही यहाँ पे कुछ और होगा। तो इसीलिए इंस्टेंटेनियस है, कंसंट्रेशन वेरी कर रहा है। तो अगर हमें ओवरऑल यील्ड निकालना है फ्रेंड्स ना, ये ये जो इंस्टेंटेनियस यील्ड की जगह पे हमें ओवरऑल यील्ड निकालना है ना, तो हमें इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। कहाँ से, सी सी नॉट, क्योंकि इसमें देखिए कंसंट्रेशन सी के ही फॉर्म में ये आ, आपका इंस्टेंटेनियस फ्रैक्शनल यील्ड आया है, तो हम इसको इंटीग्रेट कर देंगे फ्रेंड्स, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक, सी सी नॉट से सी सी तक, डी सी का मल्टीप्लिकेशन के करने के बाद। तो अगर हमने ये मल्टीप्लाई किया है तो डिवाइड भी हमें करना पड़ेगा किससे, डेल्टा सी सी से, total change in concentration of C से हमें डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो हमें ये ओवरऑल फ्रैक्शनल यील्ड मिल जाएगा। ये अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो लेवेंसफील्ड की बुक में पैरेलल रिएक्शन वाले चैप्टर में आप जाइए, वहाँ पे प्लग फ्लो रिएक्टर के लिए इंस्टेंटेनियस फ्रैक्शनल यील्ड अच्छे से पढ़िए, और आप overall fractional yield plug flow reactor के लिए कैसे निकालते हैं वो भी आप जाके देख लीजिए, ठीक है। अच्छा, एक जस्ट इंफॉर्मेशन के लिए मैं बता रहा हूं कि मिक्स्ड फ्लो रिएक्टर के लिए ना फ्रेंड्स, मिक्स्ड फ्लो रिएक्टर के लिए इंस्टेंटेनियस फ्रैक्शनल यील्ड और ओवरऑल फ्रैक्शनल यील्ड दोनों इक्वल होता है।
ओवरऑल दोनों इक्वल होता है। क्यों? क्योंकि ये जो कंसंट्रेशन का टर्म आएगा ना, जो भी यील्ड में कंसंट्रेशन का टर्म आएगा, वो मिक्स्ड फ्लो रिएक्टर में कंसंट्रेशन तो चेंज होता नहीं है, पूरा का पूरा रिएक्शन मिक्सचर एक सिंगल कंसंट्रेशन पे होता है, तो ये सीसी इसमें कांस्टेंट हो जाएगा, तो इंटीग्रेशन करने की जरूरत मिक्स्ड फ्लो रिएक्टर में नहीं होती है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे के वन के टू दोनों की वैल्यू वन वन दी गई है, हमने पुट किया और फाइव की जगह पे पुट करने के बाद हमें ये आ गया, ठीक है। अब हमें इसके इंटीग्रेट करना है initial concentration of C two से final concentration of C one तक, ठीक है। और ये डेल्टा सी सी कितना हो जाएगा, one minus two, final concentration minus initial concentration. इसको हमें इंटीग्रेट करना है फ्रेंड्स, तो हम क्या करेंगे, ये concentration of C plus one को एक्स पुट कर देंगे, तो सी सी की जगह पे कितना आ जाएगा, x minus one divided by x, और ये डी एक्स। और जब हमने ये कन्वर्जन किया तो ये इनिशियल एंड फाइनल कंडीशन भी चेंज होगी। तो अगर हम सी सी की जगह पे टू पुट करें यहाँ पे, देखिए, तो x यहाँ पे थ्री आ जाएगा, और जब सी सी की जगह पे वन पुट करेंगे तो यहाँ पे x to आ जाएगा, ठीक है ना। अब हमने इसको इंटीग्रेट किया और कंडीशंस रखी इनिशियल एंड फाइनल, तो हमें जो ओवरऑल फ्रैक्शनल यील्ड आ गया वो आ गया पॉइंट फाइव नाइन फोर, ठीक है। अब देखिए जो ओवरऑल यील्ड है वो क्या है friends, moles of P formed upon moles of A reacted और कंज्यूम्ड। एक्चुअली ये क्या था, rate of P formed divided by rate of A consume. तो ज-, जो रेट है वही तो नंबर ऑफ मोल्स में भी कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि टाइम टी दोनों, अ, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा। तो ये सिंपली हो जाएगा moles of P formed upon moles of A reacted simply, ठीक है। ये आ गया पॉइंट फाइव नाइन फोर, ठीक है। ये ओवरऑल है, इसीलिए आउटलेट पे हमारा, अ, final concentration of final A consume और फाइनल पी फॉर्म्ड का रेशियो देगा, ठीक है। तो यहाँ से number of mole react, number of A reacted कितना आ जाएगा, मोल्स ऑफ पी फॉर्म्ड कितना है, वन मोल है फ्रेंड्स। अगर पर मीटर, यहाँ पे हमने क्या किया, सबसे पहला काम कि बेसिस ले लिया हमने पर मीटर क्यूब, ठीक है। तो यहाँ से देखिए पी कितना फॉर्म हुआ है, वन किलो मोल पर मीटर क्यूब। तो वन मीटर क्यूब में हमारा कितना मोल फॉर्म हुआ है, वन किलो मोल फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो जब हमने बेसिस वन मीटर क्यूब लिया तो हमारा मोल्स फॉर्म हो जाएगा वन किलो मोल, ठीक है। जिसको हमने यहाँ पे वन पुट किया तो हमारा मोल्स ऑफ ए रिएक्टेड आ गया, ठीक है।
ये आ गया 1.682, ठीक है। अच्छा, अब इस रिएक्शन में देखिए फ्रेंड्स, अगर ये 1 मोल पी फॉर्म हुआ है पर मीटर क्यूब हमने बेसिस ले लिया है फ्रेंड्स, तो अब मैं कभी भी ये मोल्स पर मीटर क्यूब अब मैं नहीं बोलूँगा, सीधे बोलूँगा कि मोल्स फॉर्म्ड, ठीक है। तो आप समझ लीजिए, आप कंफ्यूज ना होना। तो अगर ये 1 मोल फॉर्म हुआ है तो इसका मतलब क्या है, ए कितना कंज्यूम होना चाहिए, 1 मोल कंज्यूम होना चाहिए ना। तो फर्स्ट रिएक्शन में ए कितना कंज्यूम होगा, फर्स्ट रिएक्शन में कंज्यूम होगा 1 मोल, ठीक है। तो रिमेनिंग कहाँ कंज्यूम होगा, वो सेकेंड वाली रिएक्शन में कंज्यूम होगा। देखिए रिमेनिंग जो होगा वो सेकेंड वाली रिएक्शन में कंज्यूम होगा, क्योंकि सेकेंड वाली रिएक्शन, क्योंकि टोटल जो ए कंज्यूम है वो 1.689 है, मतलब 1.682 है, इसका मतलब 0.682 मोल्स जो है डी फॉर्म करने में कंज्यूम हो जाएगा, है ना। अब देखिए ए अगर 0.682 कंज्यूम होता है इसमें, इस रिएक्शन में हमें पता चल गया कि point A six eight two moles A consume हो गया, तो डी कितना फॉर्म होगा, 0.682 ही फॉर्म हो जाएगा फ्रेंड्स ना। देखिए स्टोइकियोमेट्री सेम है, तो डी आपका फॉर्म हो जाएगा 0.682 फ्रेंड्स, ठीक है। ये डी फॉर्म्ड आ गया। अब हमें रेशियो बताना है कि moles of P formed upon moles of D formed, यही तो हमसे पूछा गया था, शायद यही पूछा गया था, ठीक है। तो यहाँ पे मोल्स ऑफ पी फॉर्म्ड आ गया 1 और मोल्स ऑफ डी फॉर्म आ गया 0.689, और जब हमने इसको डिवाइड किया तो ये आ गया 1.466 फ्रेंड्स। तो ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। इसको समझने के लिए जो पैरेलल रिएक्शन में instantaneous fractional yield and overall fractional yield का जो कंसेप्ट है वो सीआरई में दिया गया है। अगर आप उस कंसेप्ट को अच्छे से नहीं समझते तो इस क्वेश्चन को आप नहीं सॉल्व कर पाएंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं समझ में आ गया आया है तो आप लेविंस पील की बुक उठाइए और उसमें instantaneous fractional yield and overall fractional yield को अच्छे से समझने की कोशिश करिए फ्रेंड्स, ठीक है। Thanks for watching friend and thanks for learning. Good bye and take care.